नमस्कार, prime tv में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ शिखा मेहरोत्रा। क्या वाकई में कोई ऐसा कर सकता है कि अपने झूठे प्यार के जाल में फंसाकर किसी नाबालिग को उसकी जिंदगी बर्बाद कर दे? जी हां, ऐसे ही हुआ है अयोध्या के बीकापुर तहसील क्षेत्र में। देखिए ये रिपोर्ट।
एक तरफ सरकार और पुलिस प्रशासन अपराध के रोकथाम के लिए सख्त से सख्त रवैया अपना रही है, तो वहीं पर शातिर अपराधी अपनी खौफनाक हरकतों से बाज नहीं आ रहे। दरअसल अयोध्या के बीकापुर तहसील क्षेत्र में एक सरकारी स्कूल की शिक्षिका का बड़ी बेरहमी से कत्ल कर दिया गया था। जानकारी के मुताबिक शिक्षिका सुप्रिया 5 महीने की गर्भवती थी। जिस वक्त उनकी हत्या हुई उस वक्त सुप्रिया घर में अकेली थी और जिस तरह से कत्ल को अंजाम दिया गया था, किसी को रत्ती भर का शक नहीं हुआ कि कत्ल किसने किया है।
अयोध्या में 1 जून को शिक्षिका सुप्रिया वर्मा की हत्या के बाद सनसनी मच गई। सनसनी उस समय मची जब शिक्षिका सुप्रिया वर्मा घर में अकेली थी और उनके घर में अज्ञात युवक घुसता है और उनको धारदार हथियार से, चाकू से उनका गला रेत कर और उनके चाकुओं से वार करके उनकी हत्या कर देता है। मामला यही नहीं थमता। मामला पुलिस जब तफ्तीश में जुटती है तो ये पता लगता है कि एक नाबालिग जो है इस मामले में संलिप्त पाया जाता है।
जैसा कि जानते हैं और मानते हैं कि अपराध करते समय अपराधी कुछ ना कुछ सुराग जरूर छोड़ जाता है, ऐसा ही हुआ इस हत्याकांड में भी। पुलिस के मुताबिक अंबेडकर नगर जिले के जलालपुर थाना क्षेत्र के पठानपुर अतरौली की रहने वाली सुप्रिया वर्मा बीकापुर तहसील क्षेत्र के एक सरकारी स्कूल में शिक्षिका थी। सुप्रिया पति और अपनी मां के साथ अयोध्या में रहती थी। वहीं 5 महीने की गर्भवती भी थी। सुप्रिया वर्मा की बीते 1 जून के रोज श्री रामपुरम कॉलोनी में धारदार हथियार से हत्या कर दी गई थी। हत्या किसी और ने नहीं बल्कि सुप्रिया के स्कूल में पढ़ने वाले 17 साल के एक छात्र ने की थी।
पुलिस ने खुलासा तो बहरहाल कर दिया, लेकिन अब सवालिया निशान सुप्रिया वर्मा के माता-पिता ये कर रहे हैं कि पुलिस जो खुलासा किया है वो गलत है, क्योंकि उनके बेटी के ऊपर ये अपमानजनक टिप्पणी हो रही है कि उनका नाबालिग के साथ में संबंध था। तो अगर बता दें तो सवालिया निशान एक बार फिर पुलिस, अयोध्या पुलिस के ऊपर खड़ा होता है।
शिक्षिका का छात्र के साथ अवैध संबंध बताए जा रहे हैं, तो वहीं छात्र इस रिश्ते से बाहर निकलना चाहता था, क्योंकि लड़का समाज और परिवार में अपनी प्रतिष्ठा से डर रहा था। पर शिक्षिका कभी नहीं चाहती थी कि वो इस रिश्ते को खत्म करे और शिक्षिका उस संबंध को बनाए रखने के लिए छात्र पर दबाव बना रही थी।
सब संतुष्ट हैं, जो जांच की है अपराधी भी, जैसे हमें सामान की शिनाख्त कराई गई उससे अपराधी भी सही है, सब कुछ सही रहा, हमें पुलिस पे कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन बाद में जो ये उसके चरित्र पे या जो जोड़ा गया है कि उसने ऐसा बताया है, वो हमें नहीं मंजूर है। उसकी जांच विधिवत कराई जाए, बिना किसी साक्ष्य के या उसके कहने पे या किसी कहने पे ऐसा किसी के ऊपर आरोप न लगाए, उसके बारे में विधिवत जांच कराई जाए।
आखिरकार शिक्षिका की ये जिद ही उसकी मौत का कारण बन गई। उसके बाद जो हुआ वो दिल दहला देने वाला। शिक्षिका को अपने इस जिद के चलते अपने साथ साथ उसके पेट में पल रहे 5 महीने के मासूम की जान से भी हाथ धोना पड़ा। फिलहाल पुलिस ने इस हत्याकांड का खुलासा करते हुए बताया है कि आरोपी को गिरफ्तार कर लिया गया है। खुलासे में पता चला है कि आरोपी ने इस हत्याकांड को लूट का भी रूप देने की कोशिश की थी। आरोपी ने हत्या करने के बाद कमरे में रखी अलमारी से 50,000 कैश भी चुराया था और कमरे में रखे और सामान को भी उठा ले गया।
में जो अभियुक्त है वो बिल्कुल नेक्स्ट डोर बॉय है, जो कि उस शिक्षिका से उसकी फ्रेंडशिप थी और काफ़ी इंटीमेट रिलेशनशिप हो गए थे। जैसा कि एसएसपी साहब ने बताया है कि वो इस बात से भयभीत रहता था कि ये बात खुलेगी तो समाज में उसकी स्थिति खराब होगी, दोस्तों में उसकी पोजीशन खराब होगी, इसलिए वो मुक्ति पाना चाहता था इस रिलेशनशिप से। लेकिन महिला के दबाव में और यह कहने पर कि उसके पास कई साक्ष्य हैं जिसका वो खुलासा कर सकती है बाद में, वो भयवश आता भी रहता था। तो इन्हीं कारणों को लेकर के उसने इस घटना को अंजाम दिया।
लूट की घटना को आरोपी ने इस तरह से अंजाम दिया था ताकि लगे कि लूट करने वाले ने ही हत्या की, लेकिन पुलिस ने इस उलझी हुई गुत्थी को कड़ी मशक्कत के बाद आखिरकार सुलझा ही लिया। पुलिस की तफ्तीश के दौरान मौका वारदात पर मिली एक शर्ट ने हत्या के जुड़े सारे राज को खोल दिया। जब पुलिस ने तफ्तीश शुरू की तो पता चला कि वो शर्ट मृतका के पति का नहीं बल्कि आरोपी छात्र का। फिलहाल इस कड़ी में इतना ही। आगे हम आपको अपराध जगत से जुड़ी हुई प्रदेश की ऐसे ही तमाम खबरों से रूबरू कराते रहेंगे। तब तक के लिए देखते रहिए prime TV.
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं prime TV, सच साहस सरोकार।